दोस्तों आप सभी का बुद्वत स्वागत है आमारे चैनल में इस वीडियो के अंदर अब्यालों लूसेंट समाने ग्यान इससे रिलेटेड जो है important 40 plus question इस वीडियो में देखने वाले है तो दोस्तों आप इस वीडियो बहुत ध्यान से लास्तिक देखिए चैनल पनाया है तो चैनल को सब्सक्राइब करने बाद बगल में एक बेल आइकन आएगा उसे वान करके वाल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर देए तो चले शुरू करते हैं देखे यहां पर आमारा पहला कुश्चन दिया क्या है निमने लेखित में से कौन सा मूल अधिकार केवल भारतिय नागरी को को ही प्राप्त है तो देखे केवल भारतिय नागरी को को ही जो है यह अनुछेद 15, 16 और 29 में प्रदत मूलभूत अधिकार जो है यह केवल भारत नागरी को कोई प्राप्त है तो अब संडी यहां पर करेक्ट हो जाएगा उपर युक्त में सभी इसके अलावा मौली का धिकार से रिलेटेड जो कोशन एक जाम में पूछे जाते हूं वह यहां पर हमने लिख रख्या है देखे पहला दिया गया है भारतिया नागरी को कुल कितने मौली का धिकार प्रदान किये गया है तो देखे जिस टाइम पर संविधान बन कर तयार हुआ था यानि मौल संविधान में टोटल सात मौली का धिकार दिये गया थे लेकिन 2400 संविधान संसुदन किया गया जिसमें एक जो संपत्तिक अधिकार था उसे मूल अधिकार की सुची से हटा कर कानूनी अधिकार बनाये गया तो याद रखना है अभी कितने हैं ये कम हो गया है 6 मौलिक अधिकार है मतलब अगला कुशन दिया क्या है मौलीक अधिकारों का निलंबन कोन कर सकता है तो राश्पती याद रखना है मौलीक अधिकारों का निलंबन कोन कर सकता है राश्पती कर सकते है मौल अधिकारों को सरपर्थम किस देश में संबैधानिक मान्यता परदान की गई तो मूल अधिकारों को सबसे पहले ये सनुत्राज अमेरिका में संबैधानिक मान्यता परदान की गई मौलीक अधिकार संबैधान के किस भाग में बढ़नी थे याद रखना है मौलीक अधिकार का बढ़न संभिधान के किन अनुशेदों में है तो मौलीक अधिकारों का बढ़न जो है अनुशेद 12 से 35 तक में बढ़नी थे ठीक है याद रखना है आपको कुशन नमबर टू है नेमन कथन पर विचार करें तो देखे यहाँ पर तीन कथन दिये गया है आपको इन तीनों कथनों पर विचार करना है देखे पहला कथन दिया गया है राज्यसभा के सदस्य कारेकाल 6 वर्स का होता है तो देखे यह कथन बिल्कुल करेक्ट है दूसरा क कथन दिया गया है राजसभा अस्थाई सदन है लेकिन इसके एक चौधाई सदन से प्रति दूसरे बर्स पद मुक्त हो जाते हैं तो यह भी कथन जो है करेक्ट है तो यहाँ पर अप्शन डी करेक्ट हो जाएगा उपर युक्त सभी ठीक है कुशन नंबर थर्ड है धन बिध्या को राजसभा अधिकताम कितने दिनों तक रोख सकती है तो अधिकताम जो है यह चौदा दिनों तक रोख सकती है अप्शन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा कुशन नंबर चार है कोई भेक्ती उच नियाला के नियुक्त होने का पात्र होगा जब हो तो देखिए उच नियाला नियाधिस होने की कारेक्टरिया इसमें पुछा गया है तो देखिए सबसे पहले भारत राज्य छेत्र में कम से कम दस वर्सों तक नयाईक पद धारण किया हो या लगातार दस वर्स तक उच्छ नयाला या नयालेयों में अधिवक्ता रहा हो तब जो है ये उच्छ नयाला के नयाधिस होने के लिए नयाधिस होने के लिए तो यह पर केवल ऑप्शन एक करेक्ट हो जाएगा ठीक है कि बेतिया पात उद्गोंसरा कानमोदन करने वाले संकल्प सदन के दोनों सदनों दोरा कितने महा के भीतर होना चाहिए बेतिया पात उद्गोंसरा कानमोदन करने वाले संकल्प सदन के दोनों सदनों दोरा कितने महा के भीतर होना चाहिए तो देखिए दो महा के भीतर होना चाहिए उप्शन सी यहां पर करेक्ट हो जायेगा बितिया पाथ की बात कर रहे, तो यह अनुशेद 360 में, आपको याद रखना है, बितिया पाथ कौन से अनुशेद में है? और विश्वास प्रस्ताव जो है कब लाए गया 1967 में लाए गया याद रखना है 1963 में Option B करेक्ट हो जाएगा राज्य के नेति निर्द सक्ततों के परवर्थान के लिए किस अनुशेद में उपबंध किया गया है तो ये अनुशेद तो ये भागचार में राज्यो का संग भागचार में अनुशेद 36-51 तक में बढ़नी थे याद रखना है चिलाया समीती का गठन किस वर्थ किया गया था भीरे इंपोर्टेंट कुश्यन है बहुत बड़ ये कुश्यन जामा पुशा जा चुका है चिलाया समीती का गठन कब किया गया था 1991 में याद रखना है 1991 में किया गया था निमनलेखित में से किस करानथी का संबंध कोको उत्पादन या फिर चम्ड़ा उत्पादन से है तो correct answer अप्सनी हो जाएगा भूरी करानथी का जो संबंद है, ये कोको उत्पादन या फिर चमड़ा उत्पादन से संबंदीत है, इसके अलावा, मैहतपोण क्रेशी उत्पादन और यहां पर करांतिया लिखे हैं, जो एकजाम क्ले इंपोटेंट है, पहला दिया गया है, हरित करांति, किस संबंदीत है, खाद्यान उत्पादंसे संबंदिथा स्वेत करांती, दुखद उत्पादंसे, नीली करांती, मतस्य उत्पादंसे, भूरी करांती, उर्वराक उत्पादंसे, रजत करांती, अंडा उत्पादंसे, पीली करांती, तिलहन उत्पादंसे, क्रिस्न करांती, बायोडिजल मांस उत्पादन से गुलावी करांते जींगा मचले उत्पादन से गन्य का उचित और परिश्रामिक मुल्या यानि एफारपी अनुमोदित करता है तो देखिए आर्थिक मामलों पर कैबिनेट समीती का अनुमोदित करता है ठीक है तो अपसन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा कोशन नंबर 11 है डांडे मार्च की समाप्तिक किस्तिति को ही 6 अपरेल 1937 को ही अपसन C करेक्ट हो जाएगा गाधि के जीवन काल में घटन निमन घटनाओं का काल करम सही नहीं है कौन सा मतलब इसमें काल करम जो है सही नहीं है तो देखिए पहला दिया गया है चौरी चौर दिया गया है दुईतिया गोल में समयलन साथ सितंबर 1937 को ये भी करेक्ट है पूना समझा उता 24 सितंबर 1932 को ये भी करेक्ट है और पांच ए चौथा ओप्सन जो दिया गया है भारत छोड़ों आंदोलन तो भारत छोड़ों आंदोलन कब हुआ था आठ ए आठ या 9 अगस अगस्ट उन्य सब ब्यालिस को हुआ था ठीक है नौ अगस्ट उन्य सब ब्यालिस को जो है भारत छुड़ों अंदोलन हुआ था तो यहीं पर यह गलत है तो अप्शन डी यहां पर करेक्ट हो जाएगा अजाध हिंद फोज के साथ है सुबास चंद्र बोश ने सिंगापूर में स्वत अंत्र भारत की ओ अस्थाई सरकार का गठन कप किया तो देखें ओ अस्थाई सरकार का गठन जो है भारत में 21 अक्टूबर 1947 को किया ठीक है तो आंसर हो जाएगा अप्शन बी कुछन नंबर 14 ह अप्शन बी यहां पर करेक्ट हो जाएगा दोस्तों यादि आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो प्ली वीडियो को लाइक जरू करें और अपने दोस्तों में सेर भी कर सकते हैं चैनल पनाया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में बेल आइकन पर अउन करके Ốल न नोटिफिकेशन आपको time to time मिल सकेगा अगला question देखते हैं बहावियों के बिद्रों को कुछलने का सरे किस गुवर्नर जनर्नल को जाता है तो यह Lord एलगिन प्रत्थम को जाता है ठीक है लौड एलगिन प्रत्थम को जाता है अप्सन भी यहां पर करेक्ट हो जाएगा सिंदुगाटे सब्भेता के अंत्रगत सौव को दफनाने के ओसेस मिले है इसमें सौव के सीर किस दिशा में रखे मिले है तो देखे इसमें सोहो के जो सीर है ये उत्तर दिशा में रखे मिले हैं तो अपसनी यहां पर करेक्ट हो जाएगा किस बौध संगीती में बौध हरम को दो संपरदायों में बिभाजन हो गया था किस बहुत संगीती में बहुत धरम का दो संपरदायों में विभाजन हो गया था किस में हो गया था तो यह उप्संडी में हो गया था चतूर्थ में ठीक है महभीर स्वामी को किस नदी के टट पर कैवल्य की प्राप्ति हुई तो ये रिजुपाली का नदी के टर्ट पर प्राप्ती हुई ठीक है, option C correct हो जाएगा दुनिया में कुल कितने देश हैं बेरे important question है दुनिया में कुल कितने देश हैं तो देखी 195 देश हैं याद रखना है कितने हैं 195 सवयुक्तराष्ट के अनुसार लगभग 251 देश हैं बीश्व में सवयुक्तराष्ट के अनुसार जो है लगभग 251 देश है और पर देश मौझूद है लेकिन United State of America द्वरा परदान की गई माननेता के अनुसार बीश्व में जो है 1966 देश है हलाकी अधिकारिक दोर पर 195 देशों को जो है माननेता पराप्त है तो याद रखना है कितने देश है 195 देश है अजीवक संपरदाय के संस्थापक कौन है मखली पुत्र है अजीवक संपरदाय के संस्थापक अपसंसी करेक्ट हो जाएगा किस मुगल सासग के सासन काल को इस्तापत्यकला का स्वर्णिमकाल कहा जाता है किसको बुला जाता है तो देखिए बुला जाता है सा जहां को ठीक है तो अप्शन सी यहां पर करेक्ट हो जाएगा दिवान ए अर्ज किस बिभाग से संबंदी था यह भेरी इंपोर्टेंट कुश्चन है याद रखना आपको सैने विभाग से संबंदी था सी अंसर हो जाएगा 23 है बसावन वद दसवंत किस सासक के दरबारी चितरकार थे तो यह अकबर के दरबारी चितरकार थे याद रखना है अप्शन B करेक्ट हो जाएगा निमनलेखित में से कौन सुमेलित नहीं है तो देखिए यहां पर चार अप्शन दिया गया है इसमें बताना है कि कौन जो है सुमेलित नहीं है पहला नरोरा यह उतर प्रदेश में है सुमेलित है दूसरा कुंडन कुलम कुलम करनाटक में नहीं है कुंडन कुलम कहा है तमिलाडू में है कुंडन कुलम कहा है तमिलाडू में है याद रखना है त दारापूर महराश में तो बी यहाँ पर जो है 24 के बी करेक्ट हो जायेगा और तिसवी साम्नांतर रेखा की दो देशों के मत्ध्य इस्तित है तो ये ऊतर कोरिया और दछिल इस्तित है अब सन्दकरक्र Lewis प्रजलन तापना तो कम नहीं ज्यादा होना चाहिए तो देखिए भी इंधन के बारे में जो है यह सत्य है यहां पर सत्य इसका गूड यह नहीं है तो अप्सन भी यहां पर करेक्ट हो जाएगा 27 है सुची 1 को सुची 2 से सुमेलित कीजिए तो देखिए भी इंपोर्टन कोशन विटामिन से कोशन एकजाम में पूछे जाते हैं विटामिन B7 की बात करें तो विटामिन B7 की कमे से क्या होता है तो इसकी कमे से बाल जड़ते है ठीक है विटामिन B7 की कमे से क्या होते है बा फॉर होता है तो यह है भडानधता बड़ा अंधता जो है पूरुसों में ज़्यादा तर देखने को मिलते हैं इसमें कलर पहाचाने में प्रब्लम होती है इस रोक के अंदर याद रखना है आपको हीमोगलोबिन लाल रखत को सिकाओं के अंदर का एक प्रोटीन है और यह निम्न में से किसका वहन करता है तो देखे हीमोगलोबिन जो है किसका वहन करता है अक्सीजन का वहन करता है याद रखना है अपसनी करेक्ट हो जाएगा किसी पदार्थ को ये कवस्था से दूसरी आवस्था में बीना तपमान में बदलाव के परिवर्तन होने के लिए आवसेक उस्मा की मात्रा है तो क्या है गुप्त उस्मा उस्मा की मात्रा गुप्त उस्मा अपसंडी करेक्ट हो जाएगा 32 देखते हैं निमनेलेखित कोशिका अंगो में से किसमे नियुकली कामल नहीं पाय जाता है तो जीव दरबे में जो है नहीं पाय जाता है अब संडी करेक्ट हो जाएगा निमने लेखित में से कौन से विटामीन एका अच्छा सुरोत नहीं है तो विटामीन एका अच्छा सुरोत इन में से कौन से नहीं है मचली का तेल विटामीन एका अच्छा सुरोत है पालक भी है जनतों के यक्रितेवम गुर्दे यह जो है विटामिन A का अच्छा सुरूत नहीं है तो अपसन C यहां पर करेक्ट हो जायेगा तो देखे पहला इक अथन जो है सत्य है यह एक प्राकृतिक बहुलक है और इसमें लोचदार गुण होते हैं तो यह प्राकृतिक रबबर के बारे में करेक्ट है कि सितत्यों का रासायने गुण ने लेखित में से कौन ताय करता है बेरी इंपोर्टेंड कुश्चन कि सितत् इल्लेक्टरान के संख्या ताय करता है है option C correct हो जाएगा देव पर्याग किन नदीों के संगम परिस्थित्थई तो यह भागिरति और अलकनन्दा के संगम परिस्थित्थ है option C correct हो जाएगा निमने लेखित में से किस राज्य से करकर रेखा बीचो बीच गुजरती है करकर रेखा किन राज्यों से बीचो बीच गुजरती है तो यह मद परदेश से बीचो बीच गुजरती है अब संसी करेक्ट हो जाएगा निमने लेखित में से कहां सरवाधिक जयव विबीत्ता पाई जाती है तो जयव विबीत्ता सबसे अधि कहां पाई जाती है तो देखिए ये पाई जाती है उसल कटी बंधिया बरसा बंद में ठीक है उसल कटी बंधिया बरसा बंद में तो पहला दिया गया है बांधव का राष्टिय उद्यान तो ये मध्य परदेश में है रोहला राष्टिय उद्यान ये गुजरात में नहीं है कहां पर है हिमाचल परदेश में है ठीक है रोहला जो है ये हिमाचल परदेश में सीमली पाल राष्टिय उद्यान ओडिसा में है तो देखे अपसंडी करेक्ट हो जाएगा अगलुहास जो है ये सीत महासागरिय जलधारा नहीं है बाकी ये तीनों है बेंगुएला हमबोल्ट और लेबराडोर तीनों जो है ये सीत महासागरिय जलधारा है अगलुहास जो है नहीं है तो अपसंडी यहाँ पर करेक्ट हो ज लेखते हैं निमनेलेखेत में से किस नदी को दच्छिड भारत की गंगा कहा जाता है तो काभेरी नदी को बुला जाता है अप्संद बी यहां पर करेक्ट हो जाएगा उसके बाद यहाँ पर हमारा अगला question है यह आप लोगों के लिए Homer question रहेगा ठीक है question है लाल बहादुर सास्त्री Stadium कहां इस्तीत है लाल बहादुर सास्त्री Stadium option है आपके पास हमदाबाद, चंडिगर, नई दिल्ली, हैदराबाद तो दोस्तों यदि आपको इसका अंसर पता हो तो comment box में जरूर बाता है और आप इन question में से कितने question अपना score कर पाए है अपना comment में बता सकते हैं कितना score आप कर पाए है ठीक है और मतलब वीडियो पसंद आयो तो please वीडियो को like करें अपने दोस्तों में share कर सकते हैं और channel पनाया है तो channel को subscribe करके बगल में एक bell icon आएगा उसे on करके all notification पर click किजिएगा ठीक है all notification पर जब भी मैं कोई न्य वीडियो अपलोड करूँगा तो उसका notification आपको मिल जाएगा all notification पर click होगा तभी मिलेगा ठीक है तो मिलते हैं अगले वीडियो में नमस्कार जय हिंद जय भारत